Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे इडली, जो सभी को बहुत पसंद होती है। इडली वैसे तो साउथ इंडिया का खाना है, लेकिन आजकल नॉर्थ इंडिया में भी इसको लोग बहुत चाव से खाते हैं और एमटीआर की इडली ने घर घर में इडली को पहुंचा दिया है। लेकिन आज हम अपने घर के सामान से ही केवल सूजी से इसको बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। इसके लिए हमने एक कटोरी सूजी और एक कटोरी घर का सिंपल दही लिया है, कुछ कड़ी पत्ते लिए हैं और सरसों के जो मोटे वाली सरसों होती है, आधी चम्मच सरसों के दाने लिए हैं। इसके लिए हम एक बड़े बर्तन को ले लेंगे और उस बड़े बर्तन के अंदर हम जो सूजी हमने ली है, मोटे वाली सूजी इसमें लें तो ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट आता है। और उसके अंदर हम डाल देंगे जो एक कटोरी हमने दही ली है उसको, और सरसों के जो दाने हैं उसको हम डाल देंगे। दही यहाँ पर खट्टा हो तो ज़्यादा अच्छा है, अगर दही आपके पास नहीं हो तो इसमें आप लस्सी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और कुछ यहाँ पर डाल देंगे हम कड़ी पत्ता, इसके अंदर हाथ से तोड़ करके हम इसको डाल देंगे। यहाँ पर हम थोड़ा सा नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार, ज़्यादा इसमें नमक नहीं डालेंगे। और कुछ चार पांच काजू के टुकड़े, जिनको हमने थोड़ा सा भून लिया था काजू को, उनको हम तोड़ के छोटे-छोटे इसके टुकड़े बना करके इसमें डालेंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। आज हम बिना तड़के के इडली को बनाएंगे और थोड़ा सा हम इसके अंदर डालेंगे पानी। पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालेंगे और एक अच्छा सा स्मूथ इसका पेस्ट बना लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्ची अपने स्वाद के अनुसार। इन सभी चीज़ों को हम बड़े अच्छे से मिक्स करके और एक तरफ इसको ढक करके रख देंगे ताकि सूजी जो है फूल जाए और अच्छे सी इसके अंदर मैरिनेशन हो जाए। अब दूसरी तरफ हम एक बड़ा बर्तन लेंगे। मेरे पास ये इडली बनाने की कढ़ाई है, अगर आपके पास ऐसा बर्तन नहीं है तो आप सिंपल पतीले में या कुकर में भी इसको बना सकते हैं। तो इस तरह से हमने इडली का स्टैंड ले लिया है। उस स्टैंड के ऊपर हमने थोड़ा सा लगा लिया है घी या तेल चिकनाई, ताकि इडली हमारी आसानी से निकल सके। और ये देखिए, आधा घंटा या पंद्रह बीस मिनट के बाद हमारी सूजी जो है वो फूल गई है और थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है मिश्रण। तो अब हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी और मिक्स करेंगे। मिक्सचर को हमने ना ज़्यादा पतला बनाना है और ना ही ज़्यादा हमने गाढ़ा बनाना है, और जितना ज़्यादा होगा इसको हाथ से फेंट ले। जितना हम इसको फेंटेंगे उतनी ही हमारी जो इडली है वो फूली फूली और फ्लफी स्पंजी बनेगी। साथ में हम इसमें डाल देंगे एक इनो का पाउच।
और इनो पाउच डालने के बाद हम इसमें इसको तुरंत मिला लेंगे और मिलाने के बाद ये बड़ा अच्छे से फर्मेंट हो जाएगा, यानी ऊपर फूल के आ जाएगा हमारा ये जितना भी मिश्रण है। और अब हम इसको तुरंत ही सभी इडली के सांचों में डाल करके पकने के लिए रखेंगे। इनो डालने के बाद हमने बैटर को रेस्ट के लिए नहीं छोड़ना है, इसको हमने तुरंत ही डाल करके इसको पकने के लिए रख देना है। और इस तरह से हम बर्तन का लगा देंगे ढक्कन और धीमी आंच पर इसको हम पंद्रह बीस मिनट के लिए पकाएंगे। बीच में हम थोड़ा सा इसको खोल के देख सकते हैं और दूसरी तरफ हम पतीले में भी इसको आपको बना करके दिखाएंगे। तो ये था हमारा जो इडली के स्टैंड में हमने इडली बनाई है। पंद्रह मिनट के बाद हम इसको देखेंगे तो ये हमारी इडली बन के तैयार है। अगर स्टिक के ऊपर चिपकता है तो इसको आप थोड़ी देर के लिए और पका लें, लेकिन हमारी यहाँ पर बन कर के तैयार हो गई है। इसको हम निकाल के रख देंगे और जब ये थोड़ी सी ठंडी हो जाए तो ठंडा होने के बाद हम इसको निकाल लेंगे। गरम गरम में अगर हम इसको निकालते हैं तो कई बार सॉफ्ट होने की वजह से इडली हमारी टूट भी सकती है। तो इसको थोड़ा सा ठंडा होने के बाद, आराम देने के बाद ही निकालें तो ये ज़्यादा अच्छे से निकल आती है। तो ये लीजिए हमारी इडली बनकर के तैयार है। इसी तरह से हम इनको पतीले में भी बना के तैयार कर सकते हैं। तो ये लीजिए हमारी सारी इडलियाँ बन के बिल्कुल रेडी हैं। अब हम इसको सर्व करेंगे।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर लीजिए और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए और इसके साथ में दिखने वाले घंटी जैसे बटन को अवश्य दबा लें ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले और आसानी से मिल सके। और यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आती है तो आप डिसलाइक का बटन भी दबा सकते हैं।
ये देखिए हमारी इडली बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी बनी है, एकदम नरम नरम फूली फूली इडलियाँ हमारी बनके तैयार हुई है। तो इसको हम चटनी के साथ, सॉस के साथ, नारियल की चटनी के साथ सर्व करेंगे गर्मा गर्म। तो वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें। इसकी चटनियों की रेसिपी हमने दूसरी वीडियोस में दी हुई है, आप वहाँ पर चेक कर सकते हैं। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।